तो हेलो दोस्तों, शुरू करते हैं छत्रपति शिवाजी महाराज जी की राजस्व प्रणाली। शिवाजी ने भू राजस्व एवं प्रशासन के क्षेत्र में अनेक नए कदम उठाए। इन क्षेत्र की व्यवस्था पहले बहुत अच्छी नहीं थी, क्योंकि यह पहले कभी किसी राज्य का अभिन्न अंग नहीं रहा था। बीजापुर के सुल्तान, मुगल और यहाँ तक कि स्वयं मराठा सरदार भी अतिरिक्त उत्पादन को एक साथ ही ले लेते थे, जो हजारेदारी या राजस्व कृषि की कुख्यात प्रथा जैसी ही व्यवस्था थी। मलिक अंबर की राजस्व व्यवस्था में शिवाजी को आदर्श व्यवस्था दिखाई दी, लेकिन शिवाजी महाराज ने उनका अंधा अनुसरण नहीं किया, यानी हूबहू नकल नहीं मारा और ना ही उसका पूरा का पूरा उसके बातों पे चला। मलिक अंबर तो माप की इकाई का कहते हैं ना मानीकरण करने में असफल रहा था, परंतु शिवाजी ने एक सही मानक इकाई स्थिर कर दी थी। उन्होंने रस्सी के माप के स्थान पर काठी और मानक छड़ी का प्रयोग आरंभ करवाया। 20 कड़ियों का एक बीघा होता है और 120 बीघे का एक चावर और चा, चवार होता है। ये शिवाजी महाराज के समय में ही पता चला था। शिवाजी के निर्देशानुसार सन 1679 यानी 1679 ईस्वी में अन्नाजी दत्तो ने एक विस्तृत भू सर्वेक्षण करवाया, जिसके परिणाम स्वरूप एक नया राजस्व निर्धारण हुआ। उन्होंने बिचौलिया सिस्टम को खत्म कर दिया था। कुल उपज का तैंतीस तैंतीस प्रतिशत राजस्व के रूप में लिया जाता था, जिसके बाद उसे बढ़ाकर 40 प्रतिशत कर दिया। राजस्व नगद या वस्तु के रूप में चुकाया जा सकता था। कृषकों की नियमित रूप से बीज और पशु खरीदने के लिए ऋण दिया जाता था, जिसे दो या चार वार्षिक किस्तों में वसूल किया जा सकता था। अकाल या फसल खराब होने की आपात स्थिति में उदारपूर्वक अनुदान एवं सहायता प्रदान की जाती थी। नए इलाके बसाने के लिए प्रोत्साहन किया जाता था। किसान को लगान मुक्त भूमि भी प्रदान की जाती थी। यद्यपि निश्चित रूप से यह कहना कठिन है कि शिवाजी महाराज ने जमींदारी प्रथा को समाप्त कर दिया था, फिर भी उनके द्वारा भूमि एवं उपज के सर्वेक्षण कराने और भूस्वामी बिचौलियों की स्वतंत्र गतिविधियों पर नियंत्रण लगाने जैसे ऐसी असंभावनाओं में संभावना उत्पन्न कराना ये संकेत देता है कि वो एक सशक्त और सूझबूझ वाले सम्राट थे। उन्होंने बार-बार किए जाने वाले भू हस्तांतरण पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास भी किया।
कहे गए सभी बातों पर ध्यान दिया जाए तो उस समय किसान वर्ग काफ़ी प्रसन्न थे और नई योजनाओं का सहर्ष स्वागत किया था, क्योंकि बीजापुर सुल्तानों के अत्याचारी मराठा देशमुखों की व्यवस्था की तुलना में यह बहुत अच्छी थी। शिवाजी के शासनकाल में राज्य के आय के दो और स्रोत थे, सरदेशमुखी और चौथ। उनका कहना था कि देश के वंशानुगत सरदेशमुखी और सबसे बड़े भी मतलब कह सकते हैं होने के नाते और लोगों के हितों की रक्षा के बदले उन्हें सरदेशमुखी लेने का अधिकार है। चौथ के अधिकार में इतिहासकारों का एक मत नहीं है। मशहूर इतिहासकार रनाडे के अनुसार सेना के लिए दिया जाने वाला अंशदान मात्र नहीं था, इसमें को कहते हैं ना कई नैतिक और कानूनी बाध्यता न हो अपितु बाह्य शक्ति के आक्रमण से सुरक्षा प्रदान करने के बदले लिया जाने वाला कर था, जिसका जिसको चौथ कहा जाता था। सरदेसाई जो इतिहासकार थे उनका कहना था कि शत्रुता रखने वाले अथवा विजित क्षेत्र से वसूली की गई आय को चौथ कहा जाता था। बहरहाल दोनों का अर्थ किसी न किसी मायने से बराबर ही लग रहा था। मराठा राज्य के संबंध में सतीश चंद्र यानी एक और दिग्गज इतिहासकार थे, सतीश चंद्र ने एक कथन स्पष्ट किया है कि मराठा राज्य के अध्ययन से ज्ञात होता है, किस किनको ज्ञात होता है भाई साहब? ये ज्ञात होता है सतीश चंद्र, जो एक महान इतिहासकार थे, हैं और हमारे दिल में हमेशा रहेंगे। जरा फिर से बोलता हूँ, मराठा राज्य के अध्ययन से ज्ञात होता है कि मराठा आंदोलन जो मुगल साम्राज्य के केंद्रीकरण के विरुद्ध क्षेत्रीय प्रतिक्रियाओं के रूप में आरंभ हुआ था कि परिणति शिवाजी द्वारा दक्षिण मुगल प्रशासनिक व्यवस्था के मूलभूत सिद्धांतों को अपनाए जाने में हुई। तो दोस्तों इसी के साथ मैं विदा चाहता हूँ। वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट जरूर करें।